LEARNING MANTRA के ऑनलाइन पाठशाला में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग अपने इस क्लास में एक महत्वपूर्ण टॉपिक की बात करना स्टार्ट कर रहे हैं और उस टॉपिक का नाम है जनमत या लोकमत। इसको जनमत या लोकमत कहा जाता है, जनमत या लोकमत, जिसका सामान्य अर्थ क्या है। आपके एग्ज़ाम में यह सवाल आया कि इसका सामान्य अर्थ क्या होता है और सामान्य अर्थ के साथ साथ राजनीति वैज्ञानिकों के द्वारा इसको किस प्रकार से परिभाषित किया गया, इसकी महत्वपूर्ण परिभाषाएँ क्या हैं। आपको इसमें पढ़ना है कि लोकमत का स्रोत या साधन क्या है। आपको यहाँ पर यह बात भी देखना है कि एक स्वस्थ जनमत के एक स्वस्थ जनमत के मार्ग में जनमत के मार्ग में बाधाएँ क्या हैं और इसका निदान कैसे किया जा सकता है। इस पर आधारित सवाल आपके एग्ज़ाम में पूछा जाता है। इसलिए जनमत को समझने के लिए आपको एक बात समझना होगा कि सरकार चाहे डेमोक्रेटिक हो या निरंकुशवादी, लेकिन जनमत का भय सबको बना रहता है। इसीलिए आचार्य कौटिल्य के द्वारा एक महत्वपूर्ण कथन कहा गया और वह कथन राजा के आचरण पर नियंत्रण स्थापित करता है, जिसको मैं उन्होंने अपनी पुस्तक अर्थशास्त्र के अंतर्गत बतलाया कि राजा प्रजानां प्रथमं शरीरम प्रजास्य राजा अप्रतिमं शरीरम। आचार्य मनु के द्वारा भी राजा को बहुत सारी शक्तियाँ प्रदान कर दी गईं, शक्ति का केंद्रीकरण किया गया, परंतु उनके द्वारा भी कहा गया कि राजा का महत्वपूर्ण कार्य यह होता है कि वह जनमत की भावना का आदर करे और धर्म तथा वेद के अनुसार आचरण करे। यह उसके ऊपर महत्वपूर्ण नियंत्रण स्थापित करता है। इसलिए ऐसी सरकार जिसके द्वारा जनमत का आदर और सम्मान नहीं किया जाता है, वह न केवल निंदा की पात्र बन जाती है, बल्कि सरकार के कोपभाजन का भी उसको शिकार होना पड़ता है। इसलिए अनेक लोगों ने जनमत और लोकमत लोकमत को लोकतंत्र का आधार बतलाया, कहा कि यह लोकमत का लोकमत का लोकमत लोकतंत्र का महत्वपूर्ण आधार है। क्योंकि अब यहाँ पर सवाल यह है कि आखिर लोकमत या जनमत क्या होता है। लोकमत या जनमत के अगर आप बात करते हैं तो लोक का अर्थ है जनता, और मत का अर्थ होता है विचार या उसके आवश्यकता या उसके मत को महत्व प्रदान करना ही जनमत कहलाता है। लेकिन इसी आधार पर कई लोगों ने इस बात को समझाने का प्रयास किया कि जनमत क्या बहुमत की इच्छा है या जनमत क्या अल्पमत की इच्छा है या जनमत क्या सर्वसम्मति की इच्छा है। तो एक बात यहाँ पर समझ लेना है कि जनमत सामान्यतः बहुमत की इच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि अगर बहुमत की इच्छा होगा तब अल्पसंख्यक के हितों का पोषण कैसे हो पाएगा। जनमत एक वह विचार दर्शन है, जनमत वह विचार दर्शन है जिसके अंतर्गत तर्क बुद्धि एवं तर्क बुद्धि एवं विवेक की प्रबलता होती है, विवेक की इसमें प्रबलता पाई जाती है और इसमें सार्वजनिक हित पर इसमें सार्वजनिक हित पर बल दिया जाता है। कहने का आशय यह है कि जनमत या लोकमत जनता की वह इच्छा है जो मूलतः तर्क और बुद्धि पर आधारित ही न हो, बल्कि वह सार्वजनिक हितों पर आधारित हो। वह सर्वसम्मति या बहुमत की इच्छा को हम जनमत के अंतर्गत सम्मिलित नहीं कर सकते हैं। आपने एक बात समझा होगा कि जनमत का निर्माण कैसे हो जाता है। जनमत के निर्माण के लिए आवश्यक है कि लोगों को विचार अभिव्यक्ति की आवश्यक है कि लोगों को विचार एवं अभिव्यक्ति की विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्रदान की जाए। पाश्चात्य राजनीतिक दर्शन में यदि आपने इस बात को समझा होगा तो पाश्चात्य राजनीतिक दर्शन में सुकरात के द्वारा सुकरात के द्वारा विचार अभिव्यक्ति के ऊपर विचार अभिव्यक्ति के ऊपर ऊपर बल दिया गया।
बल दिया गया, विचार अभिव्यक्ति के ऊपर बल दिया गया, विचार अभिव्यक्ति के ऊपर बल दिया गया और उनके द्वारा कहा गया कि अपने आत्मा की, अपने आत्मा की आवाज़ को सुनो, अपने आत्मा की आवाज़ को सुनो। उनके द्वारा इस बात पर बल दिया गया। विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर सुकरात के पश्चात सर्वाधिक बल देने का कार्य जे एस मिल के द्वारा भी किया गया है। इसीलिए जे एस मिल को स्वतंत्रता का देवदूत कहा गया, क्योंकि उनके द्वारा पागल और सनकी व्यक्ति को भी विचार अभिव्यक्ति का अधिकार और स्वतंत्रता देने का समर्थन किया गया था। यह मत था जे एस मिल का। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर कर लेना और भी अधिक आवश्यक होगा। एक टिप्पणीकार हैं और उनका नाम है वाल्टेयर। वाल्टेयर के द्वारा कहा गया कि मैं आपके मैं आपके विचार से सहमत भले न हूँ, भले ही न हूँ, परंतु मैं आपके विचार स्वतंत्र के अधिकार, विचार स्वतंत्रता के अधिकार की अधिकार की रक्षा करूँगा। इसी संदर्भ में एक महत्वपूर्ण स्टेटमेंट और भी आ जाता है और वह स्टेटमेंट है लास्की का। लास्की ने इस बात पर बल देते हुए कहा कि यदि हम किसी को आ, सोचने से रोक देते हैं, अगर हम किसी को अपनी इच्छा अनुसार विचार अभिव्यक्ति या सोचने से रोक देते हैं तो कुछ समय के बाद वह व्यक्ति बिल्कुल ही सोचना बंद कर देता है। लास्की का यह प्रसिद्ध कथन है कि यदि हम यदि हम किसी को सोचने से रोक देते हैं और रोक देते हैं तो वह व्यक्ति कुछ समय के बाद व्यक्ति कुछ समय के बाद बिल्कुल भी बिल्कुल भी सोचना बंद कर देता है। देखिए, इस प्रकार से विचार अभिव्यक्ति को लोकमत का आधार माना गया और लोकमत का ज्ञान सरकार को तभी चलता है जब उसके समस्त संसाधन जो लोकमत निर्माण के साधन हैं वे स्वतंत्र हों और निष्पक्ष हों और उनका मूल्यांकन सरकार के द्वारा विश्लेषण करते समय निष्पक्षता के साथ यदि किया जाता है तो जनमत का हमको ज्ञान हो जाता है। देखिए, एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर हम आपसे करना चाहेंगे और बात यह है कि रूसो के द्वारा जनमत को सामान्य इच्छा का, जनमत को रूसो के द्वारा जनमत को सामान्य इच्छा का आधार बतलाया गया। आपने एक बात पढ़ा होगा, रूसो के द्वारा कहा गया कि सामान्य इच्छा सामान्य हित की ये अभिव्यक्ति होती है, इसलिए सामान्य इच्छा सामान्य इच्छा की एक चेतना, सामाजिक हितों की एक चेतना है और इस बात का समर्थन रूसो के बाद टी एच ग्रीन के द्वारा भी किया गया था। इसी आधार पर रूसो ने स्पष्ट रूप में रूसो के द्वारा स्पष्ट रूप में कहा गया कि लोकमत एक रहस्यात्मक वस्तु है। इन्होंने डेमोक्रेसी को पर आ, को आधार मानकर लोकमत को अभिव्यक्त करने का साधन बतलाया और कहा कि लोकमत एक रहस्यात्मक अभिव्यक्ति है, क्योंकि लोकमत का दर्शन हमको सामान्य इच्छा के अंतर्गत हो जाता है। इसलिए सामान्य इच्छा को अगर समझना है तो आपको लोकमत को भी समझने में मदद प्राप्त होती है। इनके द्वारा कहा गया कि यह एक लोकमत एक रहस्यात्मक शक्ति के रूप में और लोकमत एक रहस्यात्मक शक्ति के रूप में पाई जाती है। आपको सवाल आएगा कि लोकमत का आशय क्या है, आप क्या बताएंगे? ऐसी इच्छा, ऐसा विचार दर्शन जो तर्क बुद्धि विवेक पर आधारित हो और उसका उद्देश्य अगर सार्वजनिक हित है तो उसको हम लोकमत या लोकमत या जनमत कहते हैं। आपको सवाल यह आएगा कि विचार अभिव्यक्ति का प्रबल समर्थन सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? सुकरात के द्वारा। आपको यह भी सवाल पूछा जाएगा कि विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का आधुनिक काल में समर्थन किसके द्वारा किया गया, तो क्या बताएंगे? जे एस मिल के द्वारा। जे एस मिल ने पागल और सनकी को भी विचार अभिव्यक्ति के आज़ादी को देने का समर्थन किया था। आपको वाल्टेयर का और लास्की का कथन भी सवाल के रूप में पूछा जाएगा। आपको यह भी पूछा जा सकता है कि लोक मत एक रहस्यात्मक शक्ति के रूप में पाया जाता है, यह मत किसने दिया था? तो आपको क्या बताना है कि यह मत है और रूसो का, और रूसो ने लोकमत को सामान्य इच्छा का आधार बताया था। देखिए, अब इसके बाद एक चिंतक हैं और उनका नाम है लेविस। लेविस अन्य लोकतंत्र को, लेविस के द्वारा लोक मत को बहुमत, लेविस एक ऐसे चिंतक हैं जिन्होंने लोकमत को बहुमत की इच्छा कहा, लोकमत को बहुमत की इच्छा बतलाया। सामान्यतः लोकतंत्र के संदर्भ में जो इनका विचार है वही मत इनका लोकमत या जनमत के विषय में भी पाया जाता है। परंतु लावेल के द्वारा, परंतु लावेल के द्वारा लेविस के इस मत का खंडन किया गया। लेविस के इस मत का खंडन किया गया और इस मत का खंडन करते हुए उनके द्वारा कहा गया कि लोकमत, कहा गया कि लोकमत बहुमत की इच्छा नहीं है, लोकमत बहुमत के, लोकमत बहुमत की इच्छा नहीं है, बल्कि यह विवेक एवं निस्वार्थ पर आधारित, बल्कि यह विवेक एवं निस्वार्थ पर आधारित और सार्वजनिक हित का और सार्वजनिक हित का यह साधन है। आपको आएगा कि लोकमत को बहुमत का मत किसने कहा था, क्या लगाएंगे? लोकमत को बहुमत का मत कहने का कार्य किया था किसने? लोकमत को बहुमत का मत कहने का कार्य किया लेविस ने, और लेविस के इस मत का खंडन किया लावेल ने। लावेल के द्वारा एक महत्वपूर्ण पुस्तक का भी लेखन किया गया और उस पुस्तक का नाम है public opinion and popular government. Public opinion and public opinion and popular government. आपको सवाल आएगा public opinion and popular government पुस्तक का लेखन किसने किया, क्या लगाएंगे? लावेल के द्वारा इसका समर्थन किया और उन्होंने कहा कि लोकमत या जनमत किसी जाति वर्ग विशेष के हित पर आधारित नहीं होता है। इनके द्वारा कहा गया कि जनमत किसी जाति या वर्ग विशेष के वर्ग विशेष के हित पर आधारित नहीं होता है, बल्कि यह सार्वजनिक हित और भावना पर आधारित होता है। इसलिए यह कहना सही है कि लोकमत सार्वजनिक हित का एक साधन के रूप में हम लोग इसको देखते हैं। अगर हम लोग दृष्टिपात करते हैं भारत के राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन पर, तो ब्रिटिश सरकार के द्वारा भारत में भारतीयों के विचार अभिव्यक्ति के ऊपर अनेक प्रकार के प्रतिबंध लगाए थे और ऐसे समाचार पत्र विशेषकर जो जनमत की पूर्ण अभिव्यक्ति कर रहा था उसके ऊपर भी नियंत्रण स्थापित करने का कार्य किया गया था। कई बार समाचार पत्रों पर नियंत्रण और दमनकारी कानून का आरोपण किया गया था। इसीलिए राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन में एक बात प्रचलन में आ गया था कि खींचो ना कमानों को, न तलवार निकालो, जब तो मुकाबिल हो तो अखबार निकालो। क्यों? क्योंकि अखबार का राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन और राष्ट्रवाद की भावना के विकास में अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान रहा।
विभिन्न राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलनकारियों महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ टैगोर, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, बाल गंगाधर तिलक, एनी बेसेंट, अनेक लोगों ने आप विचार अभिव्यक्ति के लिए प्रेस और समाचार पत्र पत्रिकाओं का लेखन और उनका संपादन किया, प्रकाशन किया और जनमत को अभिव्यक्त करके सरकार के ऊपर दबाव बना करके अपने स्वाधीनता को प्राप्त करने का प्रयास किया। इसलिए यहाँ पर एक अन्य महत्वपूर्ण बात आपने सुना होगा, नेपोलियन के द्वारा भी इस बात को कहा गया कि मुझको 300 संगीनों से उतना डर नहीं लगता जितना तीन समाचार पत्रों से डर लगता है। अगर आपके एग्जाम में यह सवाल आता है कि यह कथन किसका है कि मुझे 300 संगीनों से उतना डर नहीं लगता है जितना कि हमें तीन समाचार पत्र से डर लगता है, तो आपको लगाना है कि यह कथन किसका है, नेपोलियन का। नेपोलियन के द्वारा भी इस बात को कहा गया कि मुझे 300 संगीनों से संगीनों से उतना डर नहीं लगता है जितना कि तीन समाचार पत्र से डर लगता है। जितना कि तीन समाचार पत्र से डर लगता है उतना डर हमें 300 संगीनों से नहीं लगता। इस बात को किसने कहा? आपके एग्ज़ाम में अगर सवाल आया तो क्या बताएंगे? यह बात किसने कहा था? यह बात नेपोलियन के द्वारा कहा गया। इस प्रकार से हम लोगों ने ओवरऑल यहाँ पर इस बात को समझने का प्रयास किया कि जनमत क्या है और जनमत को परिभाषित किस प्रकार से किया गया, वाल्टेयर के द्वारा, लेविस के द्वारा और लावेल के द्वारा, किस और रूसो के द्वारा कैसे इसको डिफाइन करने का प्रयास किया गया। लास्की के द्वारा इस बात को कहा गया कि अगर किसी को सोचने से रोक दिया जाता है तो वह कुछ समय के पश्चात बिल्कुल ही सोचना बंद कर देता है। वाल्टेयर का भी यह कथन लोकमत के संदर्भ में अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। इस बात का हम लोगों ने यहाँ पर अध्ययन किया। अब हम लोगों को यहाँ पर समझना है कि आखिर लोकमत या जनमत निर्माण के साधन कौन-कौन से हैं।
लोकमत या जनमत के निर्माण के, लोकमत या जनमत निर्माण के साधन कौन-कौन से हैं, इस बात को हम लोगों को यहाँ पर अब समझने की आवश्यकता है कि किसी भी लोकमत या जनमत का निर्माण कैसे हो जाता है और उस लोकमत या जनमत के निर्माण में आ, जनमत के निर्माण में साधन क्या है, जनमत के निर्माण का साधन क्या है। जनमत के निर्माण का साधन सर्वप्रथम बतलाया गया कि राजनीतिक दल एवं दबाव समूह होता है। और राजनीतिक दल एवं दबाव समूह जनमत के निर्माण का एक महत्वपूर्ण साधन है, क्योंकि राजनीतिक दल के द्वारा जनता की इच्छा को सरकार के पास तक पहुंचाने का काम किया जाता है और जनता की इच्छाओं को जान करके उसी के अनुसार नीति और कानून के निर्माण के लिए सरकार बनाने के पश्चात प्रयत्न किया जाता है। इसलिए लोकमत और जनमत का प्रभाव पड़ता है सरकार के ऊपर और इस प्रभाव को स्पष्ट करने का काम किया जाता है राजनीतिक दल और दबाव समूह के द्वारा। जिन हितों को अभिव्यक्ति प्रदान करने में राजनीतिक दल अक्षम हो जाता है, उन हितों को उभारने का काम दबाव समूह के द्वारा किया जाता है। इसलिए राजनीतिक दल और दबाव समूह जनमत निर्माण के महत्वपूर्ण साधन है और इसका समर्थन राजनीतिक दल को जनमत निर्माण का, जनमत के निर्माण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण साधन, सर्वाधिक महत्वपूर्ण साधन बतलाया गया किसके द्वारा आपको आएगा, क्या लगाएंगे, लॉर्ड ब्राइस। और लॉर्ड ब्राइस के द्वारा इस बात को अभिव्यक्ति प्रदान की गई थी अपनी पुस्तक मॉडर्न डेमोक्रेसी के अंतर्गत। इसलिए दो सवाल आपको आएगा कि मॉडर्न डेमोक्रेसी किसने लिखा है, लॉर्ड ब्राइस ने, और राजनीतिक दल को जनमत के निर्माण का महत्वपूर्ण साधन किसने बतलाया, आपको क्या लगाना है, महत्वपूर्ण साधन बतलाया था लॉर्ड ब्राइस ने। दूसरा, आज जनमत के निर्माण का साधन है प्रेस या अखबार।
प्रेस या अखबार इसका साधन है और रेडियो और टेलीविज़न। इसका वर्तमान में साधन बन गया है आ इंटरनेट और सोशल मीडिया। इंटरनेट एवं सोशल मीडिया के द्वारा भी हम जनमत का निर्माण करते हैं। आपने अनेक बार देखा होगा कि सामान्य जनता के द्वारा, अमीर या गरीब के द्वारा और प्रेस या अखबार का प्रयोग किया जाता है। अखबार को पढ़ करके वह अपने राय प्रमुख विषयों पर बनाता है। किसी भी राष्ट्रीय मुद्दे पर, किसी भी क्षेत्रीय मुद्दे पर आ, रेडियो टेलीविज़न के द्वारा जिन बातों को बतलाया जाता है, आम जनता उसी के आधार पर अपने राय प्रकट करती है और आम जनता के इस विचार को राजनीतिक दल और सरकार तक पहुंचाने का भी कार्य किया जाता है। इसलिए आज जनमत निर्माण के लिए आवश्यक है कि प्रेस के ऊपर, मीडिया के ऊपर, रेडियो टेलीविज़न के ऊपर सरकारी नियंत्रण न हो। आवश्यक है कि इसके ऊपर किसी प्रकार का कोई सरकारी नियंत्रण ना पाया जाए। इसके साथ साथ आज जनमत निर्माण के साधनों में पत्र पत्रिकाएँ, पत्र पत्रिका और सार्वजनिक सभाएं भी, सार्वजनिक सभाएं एवं गोष्ठियों का गोष्ठियों का आयोजन भी, गोष्ठियों का आयोजन भी महत्वपूर्ण भूमिका का महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करता है। आपने देखा होगा कि अनेक बार जब सार्वजनिक समारोह का आयोजन होता है और सार्वजनिक किसी मुद्दे के ऊपर विचार विमर्श किया जाता है, डिबेट किया जाता है, तो वह भी जनमत के निर्माण का एक महत्वपूर्ण साधन हो जाता है। इसलिए यहाँ पर यह बात कहना तर्कसंगत है कि जनमत के निर्माण के ये महत्वपूर्ण साधन हैं। इन साधनों के साथ साथ आप पारस्परिक अपने विचारों का आदान प्रदान भी जनमत के निर्माण का साधन होता है। इस प्रकार से हम लोगों ने देखा कि जनमत के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका है। लेकिन यहाँ आपको एक बात समझना महत्वपूर्ण है कि प्रेस को सर्वाधिक महत्वपूर्ण, प्रेस को जनमत निर्माण का, जनमत निर्माण का महत्वपूर्ण साधन माना है। महत्वपूर्ण साधन किसने माना आएगा आपको क्या बताएंगे? वाल्टर लिपमैन एवं ब्लैकस्टोन एवं ब्लैकस्टोन। आपको याद कर लेना है कि अगर राजनीतिक दल को जनमत के निर्माण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण साधन बतलाने का कार्य किया था लॉर्ड ब्राइस ने मॉडर्न डेमोक्रेसी के अंतर्गत, तो प्रेस को जनमत निर्माण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण साधन बतलाने का कार्य किया वाल्टर लिपमैन एवं ब्लैकस्टोन ने। और वाल्टर लिपमैन के द्वारा लिखी गई एक पुस्तक सर्वाधिक महत्वपूर्ण है और वाल्टर लिपमैन की इस पुस्तक का नाम है पब्लिक ओपिनियन। पब्लिक ओपिनियन आपको आएगा पब्लिक ओपिनियन का लेखक कौन है तो क्या बतलाएंगे? पब्लिक ओपिनियन का लेखक है वाल्टर लिपमैन। लेकिन अगर आपको यह सवाल आ जाए कि public opinion and popular government का लेखक कौन है तो आपको क्या बताना है? इस पुस्तक के लेखक का नाम है लावेल। लावेल के द्वारा इस पुस्तक को लेखन किया गया और लेविस के इस मत का खंडन कर दिया गया कि जनमत बहुमत की इच्छा पर आधारित नहीं होता है, बल्कि जनमत वह होता है जिसमें सार्वजनिक हित हो, न कि किसी जाति या वर्ग विशेष के हितों का पोषण करने वाले विचार दर्शन को हम जनमत की संज्ञा नहीं दे सकते हैं। इस बात पर बल दिया था लावेल ने। लेकिन इससे अलग चल करके वाल्टर लिपमैन और ब्लैकस्टोन के द्वारा कहा गया कि प्रेस ये प्रेस और जनमत के निर्माण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण साधन है और वाल्टर लिपमैन की पुस्तक का नाम है पब्लिक ओपिनियन। देखिए, हम लोगों ने यहाँ पर जनमत निर्माण के साधनों का अध्ययन किया। अब जनमत निर्माण के साधन के साथ साथ हम लोगों को इस बात को भी देखना है कि आखिर स्वस्थ जनमत के निर्माण में कौन कौन सी बाधाएं आ जाती हैं।
स्वस्थ जनमत का निर्माण करते समय आ, हमको किन बाधाओं का सामना करना पड़ता है, हम लोगों को इस बात को भी देखना है कि जनमत के निर्माण का आ जनमत के निर्माण में कौन कौन सी बाधाएं आ जाती हैं। जनमत के निर्माण में जो बाधाएं आती हैं उन बाधाओं में आज सबसे महत्वपूर्ण बाधा है जिसको कहा जाता है कि निर्धनता एवं निर्धनता एवं आर्थिक असमानता। आर्थिक असमानता। कहने का आशय यहाँ पर यह है कि जब कोई भी व्यक्ति रोटी की समस्या से परेशान होता है तो वह राष्ट्रीय, क्षेत्रीय या किसी भी सार्वजनिक मुद्दे पर अपने विचार को प्रकट करने से परहेज करता है। सामान्यतः वह यह कहता है कि ऐसे चीज़ों से हमारा क्या लेना देना, हमको तो अपनी रोजी रोटी केवल चलाना है। आपने यहाँ तक देखा होगा कि ऐसा व्यक्ति चुनाव में भी मतदान करने तक की भी जहमत नहीं उठा पाता। अगर आपने वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट्स में पढ़ा होगा तो आपने अरस्तु का विचार दर्शन आपको याद होगा। अरस्तु ने कहा था कि नागरिकता निर्धन व्यक्ति को न दिया जाए। क्यों? क्योंकि उनकी दिनचर्या खाली रोजी रोटी के जुटाने में ही इतनी व्यस्त होती है कि वे राज्य के हित के विषय में कोई चिंतन नहीं कर पाते हैं। निर्धनता और आर्थिक असमानता यह स्वस्थ जनमत के निर्माण में एक बड़ी बाधा के रूप में जाना जाता है और इसका समर्थन किया था लॉस्की और हॉब्सन ने। लास्की, हॉब्सन एवं हॉब्सन एवं जेडीएस कोल के द्वारा कहा गया था। इनका मानना था कि जब तक अमीर और गरीब के बीच की खाई गहरी है और एक व्यक्ति अपनी जीविका को चलाने में अक्षम है, स्वस्थ जनमत का कभी भी निर्माण न होगा, बल्कि पूंजीवादी व्यवस्था धनवान वर्ग की विचारधारा ही निर्धन वर्ग के ऊपर थोप दी जाएगी और उसी को जनमत का आकार प्रदान कर दिया जाएगा। इस बात को जब आप आगे और पढ़ते हैं, कार्ल मार्क्स और अन्य मार्क्सवादी चिंतकों का अध्ययन करते हैं, तो आपको एक बात मालूम होगा कि मार्क्सवादी चिंतकों के द्वारा कहा गया है कि निर्धनता और आर्थिक असमानता युक्त समाज में जहाँ वर्गीय भेदभाव गहरा हो, वहाँ पर स्वस्थ जनमत की बात करना केवल मानसिक संकल्पना हो सकता है। यह कभी भी यथार्थवादी दर्शन के रूप में स्वीकार करने योग्य नहीं है।
अगर चाहते हैं कि स्वस्थ जनमत का निर्माण हो तो सर्वप्रथम पूंजीवाद का खात्मा करके वर्ग विहीन और आर्थिक समता मूलक समाज का निर्माण करना आवश्यक होगा। आपको एक प्रसिद्ध कथन भी याद होगा हॉब्सन का, उन्होंने कहा था कि एक भूखे व्यक्ति के लिए आ, किसी अन्य चीज़ की क्या आवश्यकता है, एक भूखे व्यक्ति के लिए स्वतंत्रता की क्या आवश्यकता है, विचार प्रकट करने की क्या आवश्यकता है, विचार अभिव्यक्ति की क्या आवश्यकता है, उसके लिए प्रेस की आज़ादी और स्वतंत्र मीडिया के होने का तात्पर्य ही क्या होगा, क्योंकि जब उसको भूख लगी है तब वह प्रेस मीडिया और प्रेस की स्वतंत्रता को न तो खा सकता है और न पी सकता है। लास्की और जी डी एच कोल के द्वारा भी निर्धनता और आर्थिक समानता को स्वस्थ जनमत के निर्माण में एक बड़ी बाधा के रूप में माना गया। दूसरा, स्वस्थ जनमत के निर्माण में एक महत्वपूर्ण बाधा है जिसको कहा जाता है अशिक्षा। आपने पढ़ा है कि जनमत के निर्माण का साधन है प्रेस, और प्रेस या अखबार को पढ़ने के लिए आवश्यक है शिक्षा, क्योंकि अशिक्षित और अज्ञानी व्यक्ति के लिए किसी भी सार्वजनिक मुद्दे पर न तो अपना राम राय ही कायम हो सकता है और न ही वह उसमें कोई अपनी रुचि ही दिखाता है। इसलिए अगर अशिक्षा समाज में फैली हुई है तो स्वस्थ जनमत का निर्माण कभी भी नहीं होगा, बल्कि परंपरावादी और रूढ़िवादी विचार दर्शन को ही बढ़ावा प्राप्त होने लगता है। भारत के संदर्भ में अनेक कुरीतियाँ थीं, धीरे धीरे वे कुरीतियाँ खत्म हो रही हैं और एक स्वस्थ जनमत के निर्माण की दिशा में भारत आगे बढ़ रहा है। इसलिए अशिक्षा को भी इसका महत्वपूर्ण आधार माना। तीसरा है राजनीतिक दल के द्वारा राजनीतिक दल के द्वारा स्वार्थपूर्ण हितों के लिए कार्य करना, हितों के लिए कार्य करना। आपने देखा होगा कि हर एक राजनीतिक दल का अपना एक एजेंडा है। सरकार के द्वारा अच्छा बिल आए तो भी विरोध करना है, अगर खराब बिल आए तो भी विरोध करना है, क्योंकि विरोध के लिए विरोध करना है। राजनीतिक दल अपने लिए सत्ता प्राप्ति के संघर्ष में इतने तल्लीन होते हैं कि राष्ट्रीय मुद्दों और जनमत के हितों की उनके द्वारा उपेक्षा की जाने लगती है। अगर आपको एक बात याद होगा तो डेविड ईस्टन के द्वारा इनपुट आउटपुट का, डेविड ईस्टन के द्वारा निवेश एवं निर्गत के सिद्धांत का, निवेश एवं निर्गत के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। और इस निवेश और निर्गत के सिद्धांत के संदर्भ में इनके द्वारा कहा गया था कि इस सिद्धांत को जनमत ही जनमत ही नियंत्रित करने का नियंत्रित करने का कार्य करता है। जनमत है इसको नियंत्रित करने का कार्य करता है। इसलिए आवश्यक है कि जब निर्गत अर्थात नीतियों का निर्माण हो, तब राजनीतिक दल के द्वारा स्वार्थ के आधार पर नहीं, भ्रष्टाचार के आधार पर नहीं, बल्कि जनमत और वो जनता के हितों और सार्वजनिक हितों को ध्यान में रखकर नीतियों का निर्माण करने का प्रयास किया जाना चाहिए। इसलिए राजनीतिक दलों के द्वारा स्वार्थपूर्ण तरीके से अपने हितों के लिए कार्य करने का प्रयास किया जाता है। वर्तमान भारतीय राजनीति में अनेक उदाहरणों के माध्यम से इसको आप समझ सकते हैं कि कोई भी एक राजनीतिक दल दूसरे राजनीतिक दल के विचार दर्शन से प्रभावित नहीं होता, बल्कि सबका अपना अलग अलग विचार दर्शन है। सर्वसम्मति का अभाव पाया जाता है, इसलिए जनमत को हम टुकड़ों टुकड़ों में नहीं देख सकते। राजनीति विज्ञान की दृष्टि से आपने देख लिया, जो विभिन्न विचार दर्शन को तर्कपूर्ण और विवेकपूर्ण अवधारणा के आधार पर विश्लेषित करने के पश्चात सार्वजनिक हित का साधन माने, उसी को हम जनमत केवल कह सकते हैं। अगला आश्वस्त जनमत के निर्माण में एक महत्वपूर्ण अन्य भाषा बाधा है और उसको कहा जाता है क्षेत्रवाद, भाषावाद, संप्रदायवाद एवं जातिवाद। जातिवाद, संप्रदाय, संप्रदायवाद, भाषावाद और क्षेत्रवाद भी जनमत के निर्माण में महत्वपूर्ण बाधा के रूप में दिखलाई पड़ता है। क्यों? क्योंकि जब कोई भी व्यक्ति अपने क्षेत्र विशेष के लिए, भाषा विशेष के लिए या अपने वर्ग या संप्रदाय विशेष के लिए या जात विशेष के लिए काम करने लगता है तो वह सार्वजनिक हित पर आधारित होकर के अपने विचार को प्रकट नहीं कर पाता, बल्कि वह केवल निहित स्वार्थों पर आधारित विचार दर्शन को ही प्रकट करता है। इस प्रकार से स्वस्थ जनमत के निर्माण में अनेक बाधाओं को भी हम लोग यहाँ पर देखते हैं। इससे साथ साथ एक अन्य बाधा का भी अगर जिक्र करें तो आपको मालूम होगा कि जनता की उदासीनता भी, जनता की उदासीनता भी स्वस्थ जनमत के निर्माण में एक बाधा है। आम जनता आलसी है और वह राष्ट्रीय मुद्दों के ऊपर कोई दिलचस्पी नहीं लेती और अनेक बार उसके द्वारा कहा जाता है कि कौन नृप होए हमें कहानी, चेर छोड़ होवे ना रानी। यह बात उसके मन में बसी रहती है और वह राजनीति में या सार्वजनिक मुद्दे के संदर्भ में कोई भी इंटरेस्ट नहीं लेता है। यद्यपि भारत के संदर्भ में अगर देखा जाए तो 1990 के दशक के बाद से जब से वैश्वीकरण बाजारवाद आया या हरित क्रांति का प्रभाव पड़ा और लोगों को जीविकोपार्जन के न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति हुई, उनमें राजनीतिक चेतना का प्रादुर्भाव हुआ और राजनीतिक चेतना के प्रादुर्भाव होने के कारण जनमत के निर्माण में अपनी सकारात्मक भूमिका का निर्वहन लगातार उनके द्वारा किया जा रहा है और यह भागीदारी निरंतर बढ़ती भी जा रही है। इस प्रकार से स्वस्थ जनमत के निर्माण में उपरोक्त बाधाओं को आप देख सकते हैं। अब इन बाधाओं को ख़त्म करके किस प्रकार से, अब इन बाधाओं को ख़त्म करके किस प्रकार से स्वस्थ जनमत का निर्माण किया जा सकता है, ऐसी कौन सी परिस्थितियों को लागू कर दिया जाए जिससे स्वस्थ जनमत का निर्माण हो जाए। और स्वस्थ जनमत के निर्माण के लिए जो बात सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, स्वस्थ जनमत के निर्माण की, स्वस्थ जनमत के निर्माण की आवश्यक दशा, आवश्यक दशा या आवश्यक शर्त है। अगर चाहते हैं कि स्वस्थ जनमत का निर्माण हो तो इसके लिए आवश्यक है शर्त का होना भी आवश्यक है। पहला, निर्धनता को खत्म किया जाए, निर्धनता को खत्म किया जाए और आर्थिक क्षमता मूलक और आर्थिक क्षमता मूलक समाज का, आर्थिक क्षमता मूलक समाज का निर्माण किया जाए ना। अगर ऐसा हो जाता है तब स्वस्थ जनमत के निर्माण की दिशा में हम आगे बढ़ सकते हैं। दूसरा है कि शिक्षा के स्तर को उच्च बनाया जाए, शिक्षा के स्तर को उच्च बनाया जाए और इसको व्यापक बनाया जाए। व्यापक बनाने का आशय है जो समाज के कमज़ोर और गरीब वर्ग के बच्चे हैं उनको भी शिक्षा प्रदान किया जाए। भारत के संदर्भ में अगर उदाहरण के रूप में इस बात को देखते हैं तो आपको बात मालूम होगा, छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा आर्टिकल 21 क को जोड़ करके प्राथमिक शिक्षा, अनिवार्य शिक्षा को प्राप्त करना प्रत्येक बालक के लिए उसका फंडामेंटल राइट्स घोषित करते हुए जीवन के अधिकार का एक महत्वपूर्ण अंग मान लिया गया। तो ये सर्वाधिक महत्वपूर्ण बात है। अगर शिक्षा होगी तो लोग अखबार को पढ़ेंगे, सार्वजनिक मुद्दों पर विचार विमर्श करेंगे, राष्ट्रीय मुद्दों पर अपनी राय को कायम करेंगे। इसलिए शिक्षा के स्तर को उच्च बनाना और व्यापक बनाने से भी स्वस्थ जनमत के निर्माण की दिशा में हम आगे बढ़ सकते हैं। शिक्षा होने से प्रेस की स्वतंत्रता का और अधिक विकास होगा। राजनीतिक दल के द्वारा राजनीतिक दल के द्वारा राजनीतिक दल के द्वारा सार्वजनिक एवं सार्वजनिक एवं राष्ट्रीय हितों के दृष्टि से राष्ट्रीय हितों की दृष्टि से कार्य किया जाना चाहिए। ना यदि जनता को सार्वजनिक सभाओं में राजनीतिक दल का नेता मंच पर मंचस्थ होकर संबोधित कर रहा है तो आवश्यक है कि वह व्यक्तिगत स्वार्थ, जाति, धर्म इत्यादि के आधार पर जनता को बरगलाने का प्रयास न करे, बल्कि सार्वजनिक हित और राष्ट्रीय हितों के बीच में सही दृष्टिकोण का अगर विकास करता है, स्वार्थपूर्ण नीतियों का परित्याग कर देता है, तो स्वस्थ जनमत के निर्माण की दिशा में हम आगे बढ़ सकते हैं। अगला इसमें कहा गया कि क्षेत्रवाद, भाषावाद, संप्रदायवाद एवं जातिवाद को खत्म करके अगर क्षेत्रवाद, जातिवाद, संप्रदायवाद संप्रदायवाद और भाषावाद को यदि खत्म कर दिया जाए तो भी हम स्वस्थ जनमत के निर्माण की दिशा में आगे बढ़ सकते हैं। स्वतंत्र एवं निष्पक्ष प्रेस की भूमिका भी की भूमिका भी स्वस्थ जनमत के निर्माण का एक महत्वपूर्ण साधन माना जाता है, क्योंकि स्वतंत्र और निष्पक्ष प्रेस अगर रहता है तब वह राष्ट्रीय महत्व के मुद्दों को स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति प्रदान करता है। आप अनेक बार इस बात को सुनते होंगे राजनीतिक व्यवस्था के अंतर्गत के फला प्रेस या फला अखबार की भूमिका सरकार के एक अंग के रूप में, सरकार के एक चापलूस के रूप में बनती जा रही है। तो इसी बात को उनके द्वारा कहा गया है। भारत में अगर प्रेस की आज़ादी की बात की जाए, भारत में अगर प्रेस की आज़ादी की बात की जाए तो यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्नीस वन ए के अंतर्गत अंतर्निहित है, जिसमें विचार अभिव्यक्ति के अंतर्गत विचार अभिव्यक्ति के अंतर्गत इसको अंतर्निहित माना गया। इस प्रकार से प्रेस की आज़ादी का भी होना स्वस्थ जनमत के निर्माण में एक महत्वपूर्ण साधन की भूमिका का निर्वहन करता है और यह शर्त भी है कि प्रेस या मीडिया के ऊपर सरकार के द्वारा किसी भी प्रकार का कोई नियंत्रण स्थापित न किया जाए। तो देखिए, हम लोग अपने इस क्लास के अंतर्गत जनमत और लोकमत की बातें हमने आपको किया। कई स्टेटमेंट आपने पढ़े, आप विशेष करके वाल्टर लिपमैन और लावेल की महत्वपूर्ण पुस्तक को आपने देखा कि एक ने लिखा पब्लिक ओपिनियन, दूसरे ने लावेल ने लिखा public opinion and popular government. आपको इन बातों को याद कर लेना है। ये पॉलिटिकल थ्योरी के संदर्भ में हम लोगों ने बात किया। अब हम लोगों का पॉलिटिकल थ्योरी के अंतर्गत ही एक महत्वपूर्ण टॉपिक का अध्याय प्रारंभ होता है और वह अध्याय है राजनीतिक विचारधारा, जिसमें हम लोग कल से अध्ययन करना स्टार्ट करेंगे राजनीतिक विचारधारा। और राजनीतिक विचारधारा के अंतर्गत कल हम लोग सबसे पहले आपसे बात करेंगे आदर्शवाद या प्रत्ययवाद की, जिस पर आधारित सवाल आपके एग्ज़ाम में अवश्य ही पूछे जाते हैं, हर हाल में पूछे जाते हैं। चलिए हम लोग अपने आज के क्लास को यहाँ पर रोकते हैं, अगले क्लास में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।